आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मैंचो सूप की रेसिपी या लेरियू में नूडल्स मैंने यहां ग्यास पर चड़ाएं एक लिटर पानी गरम होने अब इसमें डालेंगे वन टेफिल स्पून ओईल जैसे ही पानी गरम होता है हम इसमें डालेंगे नूडल्स और इसे ब बॉइल नहीं करना है यह बॉइल हो रहे हैं मैं आपको दिखाती हूँ इसे चेक करकर बस इस तरह से यह तूटते हैं मतलब रडी है अब हम इसे पानी से निकाल लेंगे एक स्ट्रेशनर में और इसके अंदर हम डालेंगे थंडा पानी जिसे अपस में छिपकेंगे नहीं अब हम इसे कोई क्लॉथ या पेपर के ऊपर ड्राइ कर लेंगे यह ड्राइ हो चुके अब इसके ऊपर में डाल जो टू टेबल स्पून कॉन फ्लार और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे हम और इसे अब फ्राइ कर लेंगे यहां मैं ले रही हूं पैन उसमें मैंने ओईल गरम किया है अब हम इसके अंदर थोड़े से नूडल्स डाल कर फ्राइ कर लेंगे हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राइ करना है इस रेड़ी है हमारे नूडल्स इस तरह हमने सभी नूडल्स को फ्राइ कर लिया अब हम बनाते हैं सूप जिसके लिए हमें चाहिए चौप किये कैरेट आफ कप वन कप पतली कटी क्याबेज यह कैपसिकम हाफ कप ओनिय काफ कटींूट आफ कख़े यह 2 तेबल स्पुन कॉनफलार नमक टीश थिपून तोया सुस अदरक्की पेस्ट हाफ टीश पून कालि मिर्च पाउदर हाफ तीश पून गार्लिक पेस्ट हाफ टीश पून हरा धनिया टोमेटा सॉस वन टेबल सुन चिली आफ टेबल स्पू की о vi जैसरी fan घरम होगा हमम इसमें डालेंगे नाद ओर हम इसमें डालेंगे जिंजर पेस्ट जैसे ये फ्राई होते हलके से विसमें डालेंगे चौप की वह आ कि हमें सारी वेजटेबल को बारीक चॉप करना है अब हम इसमें दालेंगे चॉपकी हुए क्यारट अब हम इसमें डालेंगे चॉपकी हुए कैपसिकम और इसे एक बार मिक्स कर लेंगे अब मैं डाल रही हूँ cabbage हमने इसे भी पतला पतला चौप कर लिया है जैसे हमारी सब्जया थोड़ी से सोते होती है हम इसमें डालेंगे नमक मैं या ले लिए 1 टेफल स्पून नमक आप टेस्ट के एकोडिंग नमक कम ज़्यादा कर सकते है यही काली मिर्च पौडर अब मैं इसमें डाल रही हूँ अजीनो मोटो यह बिल्कुल ऑप्शनल है अब इसे स्किप भी कर सकते है अब हम इसमें डालेंगे टोमेटो सॉस जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है आप अगर खटा मीटा टेस्ट ना चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो अब हम इसमें डालेंगे रेड चिली सॉस विनेगर और इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब हमारी सबजिया भी अच्छे से फ्राई हो चुकी है अब हम लास्ट में इसमें डालेंगे विनेगर अब हम इसके अंदर डालेंगे पानी यहां में डाल जहूँ वन लिटर पानी क्योंकि मैं सिक्स मेंबर्स के लिए सूप बना रही हूँ जब तक यह बॉयल होता है हम लेंगे एक बॉल में टू टेबल स्पन कॉन फ्लावर उसमें पानी डालकर इसका एक पेस्ट बना लेंगे अब हम इसे सूप के अंदर डालेंगे धीरे-धीरे और दूसरे हाद से सूप को चलाते रहेंगे दाकि कोई लंस ना हो कॉन फ्लावर की अब ये बॉइल हो चुका है आप देख सकते हो बस इसी कंसिस्टनसी का हमें सूप चाहिए अब हम इसे गार्निशिंग करेंगे कोरियंडर लिफ से ये रेडी है हमारा सूप सर्विंग के लिए ऐसे हम उपर से इसके उपर जो हमने रोस्ट करके रखे थे नूडल्स वो डालेंगे ये बन चुका है हमारा मैंचो सूप आपको हमारी ये रेसिपी अच्छे लगी तो कमेंट्स करकर जरूर बताना